इस पाम ऑनर की आयु सैंतीस वर्ष है, फीमेल पाम है और समस्याएं निजी जीवन में काफ़ी गंभीर हैं। इसका विश्लेषण गहराई से करेंगे और कारण और समस्याओं का निवारण तलाशेंगे और इन्हें जो भी समाधान है उसे भी बताने की कोशिश करेंगे। तो चलिए विश्लेषण शुरू करते हैं। बिल्कुल एक स्क्वायरिश पाम है, परंतु उंगलियां हथेली की अपेक्षा थोड़ी छोटी हैं। ऐसे लोग धन संचय करने के प्रयत्न में लगातार लगे रहते हैं और परिश्रमी होने के कारण धन संचय कर भी लेते हैं। ये लोग कंजूस चाहे भी ना हो, लेकिन हर एक बात में प्रैक्टिकल दृष्टिकोण इनका प्रधान होता है और व्यापारिक दृष्टि से प्रत्येक बात का मूल्य आंकते हैं। ऐसे लोग जिस प्रकार की जांच पड़ताल स्वयं कर लेते हैं उसे ही सही मानते हैं। और यह एक दार्शनिक हथेली है, थोड़े लंबे शंख आकार की हथेली जिसकी उंगलियां लंबी और नुकीली होती हैं। उंगलियों की गांठें उभरी हुई सी हैं लेकिन कोमल होती हैं। इन पर गहरी धारियां होती हैं जो त्वचा के वास्तविक रंग से हल्की होने के कारण साफ दिखाई देती हैं। गुरु, चंद्रमा और सूर्य प्रधान होते हैं, पर यह एक आदर्श स्थिति है। कभी-कभी शुक्र भी उन्नत होता है। शुक्र उन्नत होने पर ऐसे व्यक्तियों को सुंदर जीवन साथी और संपन्न जीवन प्राप्त होता है। ऐसा व्यक्ति कल्पनाशील होता है और भावुकता भी गहरी होती है। हथेली का रंग गुलाबी है। गुलाबी हथेली मां दुर्गा की कर्म शक्ति से प्रेरित होती है। इनमें सक्रियता, चंचलता और कोमलता अधिक होती है। ऐसे लोग पवित्र, संवेदनशील और भोगवादी होते हैं। इस प्रकार की हाथ वाली महिलाएं सात्विक विचारधारा की निष्ठावान और सात्विक होती हैं। हथेली में अंगूठे का महत्व बहुत अधिक होता है। हाथ की उंगलियां अंगूठे की ओर झुकी हुई हैं और कनिष्ठिका उंगली से अलग हैं। ऐसे व्यक्ति बुद्धिवादी होते हैं। उत्तम बुद्धि के नाते अवसर परख कर काम करते हैं और जीवन में काफी उन्नति करते हैं। ये नेतृत्व के गुणों से संपन्न होते हैं, मगर सफलता इन्हें थोड़ा अहंकारी भी बना देती है। अंगूठे का पहला पर्व छोटा है और दूसरा काफी बड़ा और अंगूठा काफी कम लचीला है। यदि ऐसा हो तो व्यक्ति तर्क और विचारशीलता से ज़्यादा काम नहीं लेता।
निर्णय शीघ्र ही ले लेता है, चाहे बाद में उसका अंजाम कुछ भी हो। ऐसे व्यक्तियों का एक अपना खुद का ऑरा चक्र होता है जो इन्हें दूसरे व्यक्तियों से कम मित्रता, कम विश्वास और खुद के ऊपर यकीन रखने की तरंगें लगातार दिमाग में प्रवाहित करता रहता है। इस कारण कोई भी शीघ्र इन्हें बहका नहीं सकता। उंगलियों की लंबाई हथेली के मुकाबले में कम है। ऐसे व्यक्ति खास तौर पर महिलाएं अपने घर का खूब सुख भोगती हैं। घर परिवार वाले उनकी सलाह लेकर अपने काम करते हैं। चलिए चलते हैं अनामिका उंगली पर। अनामिका उंगली तर्जनी से बड़ी है तो सूर्य के प्रभाव से संचालित होती है। इनमें प्रभुत्व, लीडरशिप और रिस्क लेने की काफी क्षमता होती है। जेब में कुछ भी ना हो फिर भी ये लाखों का रिस्क मिनटों में ले लेते हैं। अनामिका और कनिष्ठिका उंगली में विशेष अंतर है, तो यहां यह अपनी मनमानी हर काम में जरूर ही करते होंगे। कनिष्ठिका उंगली का प्रथम पोर अनामिका के मध्य पोर के सिरे को छू रहा है, तो यहां यह अनेक विषयों में काफी समझदार होंगी, अपने कामों में दक्ष होंगी, निर्णय शक्ति विकसित होगी और किसी भी समय ऐसे व्यक्ति अपनी सही राय देते हैं जिससे दूसरों को फायदा जरूर रहता है। चलिए आप पर्वतों और हथेली की रेखाओं और अन्य चिन्हों और लक्षणों को भी जांच लेते हैं। हथेली में गुरु पर्वत काफी विस्तृत जगह बनाए हुए है। गुरु पर्वत पर वर्ग का चिन्ह साफ दिखाई पड़ता है। यदि यहां वर्ग चिन्ह हो तो यह व्यक्ति को अत्यधिक उत्साह और घमंड से बचाता है। बहुत बार व्यक्ति इस कारण से सफल नहीं होता कि वह अपनी हैसियत से ऊंची कहीं वस्तु पाने की महत्वाकांक्षा रखता है। गुरु क्षेत्र अत्यधिक उन्नत है, इससे व्यक्ति में अभिमान की मात्रा भी बहुत अधिक हो जाती है और इसका परिणाम बुरा होता है। यह वर्ग चिन्ह इन सब बातों से व्यक्ति की रक्षा स्वयं ही करता है। जीवन रेखा से निकलती दो खड़ी लाइंस, एक यहां और एक यहां, जीवन में उत्पन्न महत्वाकांक्षाओं को दिखाती है। यह परिवार और व्यवसाय से संबंधित अवश्य ही होती हैं। यह समानांतर दो खड़ी रेखाएं हैं तो यह महत्वाकांक्षाएं दो दिशाओं की तरफ जाती हैं, इस कारण इसमें सफलता नहीं मिलती। यदि यह एक हो तो बहुत ही शुभ होती है। चलिए शनि पर्वत देखते हैं। शनि पर्वत एक खास किस्म के चिन्ह को धारण किए हुए है।
यह एक शनि पर्वत का फिश साइन है। अगर यह मछली का निशान हो तो यह इस बात की पुष्टि करता है कि ऐसे चिन्ह वाले व्यक्ति अत्यंत ही न्यायप्रिय और अनुशासित होंगे। ऐसे चिन्ह वाले व्यक्ति रहस्यमयी विद्याओं के स्वामी अवश्य ही बनते हैं या उनकी रुचि इनमें अवश्य ही होती है। ऐसे चिन्ह वाले व्यक्ति दार्शनिक और आध्यात्मिक स्तर के होते हैं और ज़्यादातर मेरे अनुभव को ऐसा मैं कह सकता हूं कि ऐसे लोग चाहे किसी भी प्रोफेशन में दक्षता हासिल कर लें, किंतु अंततः अपना जीवन व्यापन गूढ़ विज्ञान, रहस्यमय विद्याओं जैसे palmistry, एस्ट्रोलॉजी, यंत्र, तंत्र, मंत्र या फिर इन सबसे मिलती जुलती विद्याओं द्वारा अर्जित किए जाने वाले आय स्रोतों से कमाते हैं। और जब तक वो इन विद्याओं तक नहीं पहुंचते, उनका जीवन उन्हें अधूरा सा प्रतीत होता है। शनि पर्वत सामान्य से ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर यह भी कंफर्म हो गया कि यह महिला जिसका हम हैंड रीडिंग कर रहे हैं, ये टैरो रीडिंग करती हैं। कृपया palmistry सीखने के इच्छुक इसका स्नैपशॉट ले लें या इस चिन्ह को नोट ज़रूर कर लें। आगे बढ़ते हैं सूर्य पर्वत पर, जो कि अति विकसित है। सूर्य पर्वत पर मौजूद है तिल या कहें कि धब्बा अथवा बिंदु चिन्ह। यह अशुभ होता है, यह रोग का लक्षण है। इस धब्बे का रंग काला है तो सांस से संबंधित, गले से संबंधित रोग देता ही देता है। सूर्य क्षेत्र में ही क्रॉस का चिन्ह भी है, यह भी एक अशुभ लक्षण है। यह जीवन में संबंधित समय के आने पर घोर निराशा, असफलता और धन हानि के भी लक्षण देता है। और अभी जब मैं इनका हाथ विश्लेषण कर रहा हूं तो यह इसी समय में इनके साथ पिछले तीन सालों से घटित हो ही रहा है। इनका उपाय मैं इन्हें दे चुका हूं। आशा है कि जल्द ही रेखाओं में परिवर्तन संभव होगा। ऐसा चिन्ह अगर किसी के हाथ में है तो उसे सट्टेबाजी, शेयर बाजार और लॉटरी इत्यादि से अपनी दूरी बनाकर अवश्य ही रखनी चाहिए, अन्यथा जीवन में बहुत बड़ी हानि से इनकार नहीं किया जा सकता। बुध पर्वत उन्नत है। इस पर खड़ी रेखाएं व्यक्ति में व्यापारिक बौद्धिक क्षमता के विकास का कार्य करती हैं, किंतु यहां भी क्रॉस के निशान हैं, तो व्यक्ति में चालाकी जरूरत से ज्यादा ही होती है। वह दो तरह की बातें करने लगता है, मन में कुछ और, बाहर कुछ और। बुध पर्वत के क्रॉस साइन व्यक्ति के दाम्पत्य जीवन पर भी प्रहार करते ही करते हैं और शादीशुदा जिंदगी में भी अड़चने लाते हैं। क्रॉस के चिन्ह बुध पर्वत पर अच्छे नहीं होते। इसके भी उपाय मैं इन्हें दे चुका हूं।
बढ़ते हैं आगे अंदरूनी मंगल की तरफ। अंदरूनी मंगल काफी अच्छा है। ऐसा अंदरूनी मंगल जिंदगी के उतार चढ़ाव को बहुत ही मजबूती के साथ सामना करने की शक्ति देता है। ऐसा व्यक्ति समय के साथ-साथ खुद को पहचानता है और परिस्थिति के अनुसार खुद में आगे बढ़ने की क्षमता को विकसित कर लेता है। बात करते हैं अब शुक्र पर्वत की। शुक्र पर्वत अति विकसित है। यहाँ जाल चिन्ह भी मौजूद है। यदि शुक्र पर्वत पर जाल चिन्ह हो तो व्यक्ति कामुक होता है, जिससे प्रेम करना है उसकी स्थिति, प्रतिष्ठा आदि का विचार व्यक्ति नहीं करता। शुक्र पर्वत पर यह स्थिति कई बार मानहानि का कारण बन जाती है। बात करते हैं चंद्र पर्वत की, तो चंद्र पर्वत की स्थिति काफी अच्छी है। भाग्य रेखा का उद्गम स्थल चंद्र पर्वत से घटित हो रहा है। यह व्यक्ति के विदेशी भूमि से जुड़ाव और आवागमन को भी सूचित करता है। भाग्यदेव भी विदेश में ही होता है। चंद्र पर्वत पर स्थिति अच्छी होने के बावजूद क्रॉस चिन्ह भी है और यह मस्तिष्क रेखा के ठीक नीचे है। ऐसे में व्यक्ति के विचारों में प्लानिंग की कमी होती है, व्यवहारिकता की कमी होती है और कई बार वह स्वयं भी धोखे में पड़ा रहता है और विशेष कार्यों का सफलतापूर्वक एग्जीक्यूशन, संपादन नहीं कर पाता। बात कर रहे हैं बाहरी मंगल की। यह खड़ी रेखाएं कचहरी, कोर्ट केस की ओर इशारा करती हैं, परंतु जिस तरह से यह मंगल प्रधान व्यक्ति हैं तो इन्हें कोर्ट केसेस में हर हाल में ही विजय की प्राप्ति होती ही होती है। पर्वतों की मानक दृष्टि से यह हाथ वर्तमान में मिले जुले फलों की प्राप्ति इन्हें करवा रहा है। अन्य रेखाएं और चिन्ह भी इसके साथ साथ देखने अत्यंत आवश्यक हैं। यह देखिए, वर्तमान में हृदय रेखा पर द्वीप चिन्ह अंकित है। यह द्वीप रोग सूचक चिन्ह है। श्वास रोग या गले से जुड़े रोग या फिर लोअर एब्डोमेन से ताल्लुकात रखने वाले रोग इन्हें हो सकते हैं। अतः खान पान में विशेष ध्यान रखें। हृदय रेखा के नीचे से निकलती ये लाइंस चिन्हित करती हैं कि यह खुश मिजाज रहती हैं, जल्द ही गमों को भुलाकर खुशियां ढूंढ लेती हैं, जो कि अच्छी बात है। लेकिन किसी को उधार पैसे ना दें, वरना धन हानि अति संभव है। दिया हुआ पैसा कभी लौटकर आएगा नहीं। स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें।
वर्तमान समय में मस्तिष्क रेखा पर भी छोटे छोटे द्वीपों की मौजूदगी यह बतलाती है कि जीवन अभी इनका दुखद घटनाओं से गुजर रहा है, परंतु यह समय समाप्त होने वाला है। ईश्वर की कृपा से दिए हुए उपायों से यह आयु अड़तीस वर्ष तक खुद को स्वयं ही अवश्य ही संभाल लेंगी और उसके बाद का पीरियड इनका गोल्डन पीरियड सिद्ध होगा। मस्तिष्क रेखा दो मुही है तो खुद के साथ ही मन ही मन में इनका वैचारिक मतभेद भी कभी-कभी चलता होगा। बात करते हैं जीवन रेखा की और राहु रेखा की। जीवन रेखा के आरंभ से ही संघर्ष शुरू हो चुका था, परंतु मंगल रेखा, जिसे मातृ रेखा भी कहते हैं, यहां से सभी मुश्किल परिस्थितियों में विजय मिलती रही होगी। मंगल रेखा और अंदरूनी मंगल ने शीघ्र विवाह करवा दिया, परंतु विवाह के पश्चात जीवन में अड़चने भी आनी शुरू हो गई। जीवन में हर खुशी के पीछे गम खुद ही चलकर आता है। आठ से दस बार राहु रेखाओं ने जीवन में काफी व्यवधान उत्पन्न किया। आयु 19 या 20 वर्ष के आसपास विवाह और विवाह के पश्चात काफी अपशूट्स रहे हैं, पॉजिटिविटी भी रही है, किंतु हर पॉजिटिविटी, हर अपशूट के बाद राहु रेखा व्यवधान उत्पन्न करके मन की शांति को भंग और कार्यों में दुविधा उत्पन्न करती रही। आयु तेईस वर्ष, आयु सत्ताईस वर्ष, आयु लगभग तीस वर्ष और फिर एक बहुत बड़ी राहु रेखा जो कि है आयु बत्तीस वर्ष और आयु लगभग तैंतीस वर्ष और चौंतीस के बीच में, जिसने आपको अंदरूनी तौर पर काफी तोड़ दिया। परंतु आयु वर्तमान में सैंतीस वर्ष, इसी वर्ष साल के शुरू में एक और राहु रेखा ने बड़ी हानि पहुंचाई, परंतु उपाय करने के बाद काफी हद तक आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। अतः धैर्य अवश्य रखें और एक साल और तक अपने आप को संभाल लें। उसके बाद अवश्य ही आपके स्वर्णिम युग की शुरुआत होगी। आयु बयालीस वर्ष तक आपके किसी बाहर देश में सेटलमेंट की पक्की योजना क्रियान्वित हो जाएगी। उसके बाद का समय बल्ले बल्ले में ही बीतेगा।
आयु बावन वर्ष और छप्पन वर्ष में अपनी हेल्थ पर अवश्य ही नजर रखें। शुक्र पर्वत से आते हुए इस लोअर क्रॉस की वजह से मेजर हेल्थ इश्यूज आपको विचलित कर सकते हैं। सीवियर सर्जरी होने की पूरी आशंका हो सकती है। अब भाग्य रेखा की बात करें तो आयु 28 वर्ष से जीवन में धन दौलत की कभी कमी नहीं हुई होगी और आगे भी आपको विशेष कठिनाइयों का सामना विशेषकर आर्थिक रूप से करने को नहीं मिलेगा। डबल भाग्य रेखा इसी बात की सूचक है कि आय का स्रोत जिंदगी भर दो तरफा जरूर रहेगा, मतलब कि कम से कम दो अलग अलग व्यवसायों से या स्रोतों से आपको इनकम आती रहेगी। इस बारे में निश्चिंत रहें। आयु 33 वर्ष के समय आपको अवश्य ही फाइनेंशियल लॉसेस जरूर हुए होंगे। एक रे, राहु रेखा ने आगे बढ़कर भाग्य रेखा को काटा है, किंतु इसके बाद आप आर्थिक रूप से पीछे मुड़कर नहीं देखेंगी। आयु 45 वर्ष में भी या तो आप कोई बड़ी प्रॉपर्टी खरीदेंगी, बड़ी कोई इन्वेस्टमेंट करेंगी, या फिर मेजर आर्थिक नुकसान हो सकता है। इस बात का ध्यान रखें। रेखा चिन्ह अभी ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहा, किंतु सावधान रहना आवश्यक होगा। केतु पर्वत की बात करते हैं तो केतु पर्वत काफी सुदृढ़ है। विदेश जाने और सेटल होने के चांसेस बहुत अच्छे रहने वाले हैं। यह चंद्र पर्वत की ओर से बाहर जाती हुई भाग्य रेखा विदेशी धरती से आपके जुड़ाव को पॉजिटिव अवश्य ही करेगी। केतु पर्वत की रेखाएं भी विदेश से होने वाले विशुद्ध कनेक्शन को कंफर्म करती हैं। आयु आपकी लंबी है, लगभग आयु पिचासी वर्ष कम से कम रहनी चाहिए। तो आशा करता हूं कि आपके प्रश्नों के संपूर्ण उत्तर मैं दे सका। आने वाला समय काफी अच्छा है और आपको सफलता के चरम सीमा तक लेकर जाएगा। जेडी palmistry को अपना palmist चुनने के लिए धन्यवाद और चैनल के व्यूअर्स जो अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं उनको वीडियो पूरा देखने के लिए प्यार भरा धन्यवाद।